Welcome to Exotic Dine, this is me Swati. हम हमेशा breakfast के लिए ऐसी रेसिपी ढूंढते हैं जो इजी होने के साथ साथ क्विकली बन जाए। आज एक ऐसी ही रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ, वो है इंस्टेंट रवा ढोकला। और इस रवा ढोकला में हम दो तरीके से बनाएंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर सूजी ली है, दही लिया है, इनो है, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा सेसमे सीड्स और सॉल्ट। इस ढोकले को बनाने के लिए हम बहुत ही सिंपल सा रेशियो रखेंगे। एक कप सूजी के अंदर एक कप दही, एक चम्मच Eno, simple one is to one के रेशियो में ये हमारा ढोकला बन करके रेडी हो जाएगा। यहाँ पर मैंने एक कप सूजी के अंदर एक चम्मच नमक और उसी के साथ में मैंने दही मिला दिया है। अब इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए हम इसके अंदर पानी मिला देंगे। ये देखिए, इस टाइम ये कंसिस्टेंसी हमारी जो है ऑलमोस्ट परफेक्ट है। तो इसको हम थोड़ी सी देर के लिए ढक करके रख देंगे। करीब 10 मिनट आप ढक दीजिए इसको। तब तक हम जो प्लेट हमारी स्टीमर की है उसको हम ग्रीस कर लेते हैं। अब ये 10 मिनट के बाद ये सूजी फूल जाती है इसके अंदर। इसके अंदर मैंने रवा सूजी ली है जो कि बारीक वाली सूजी होती है। और अब आप इसके अंदर इनो मिक्स कर दीजिए। इनो आप मिलाने के तुरंत बाद ही इसको स्टीमर में रख दीजिए। यहाँ मैं इनो डालने के बाद इनो के ऊपर थोड़ा सा एक या दो चम्मच पानी मिक्स कर और इसे एक अच्छा सा मिक्स देने के बाद हम इसको स्टीमर की ट्रे में शिफ्ट कर देंगे। ये इस टाइम आप देख सकते हैं कि हमारा जो बैटर है ना तो ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला है। हमको इसी तरह का बैटर रखना है और इस बैटर को मैं स्टीमर की प्लेट में स्प्रेड कर दूंगी। इसको अच्छी तरह से स्प्रेड करने के बाद जिससे ये जब बन कर के निकले तो एकदम इक्वली निकले। मैं इसके ऊपर थोड़ा सा अब थोड़ी सी लाल मिर्च स्प्रेड कर दूंगी और साथ में मैं इसके ऊपर तिल भी डाल दूंगी। और अब ये स्टीमर में जाने के लिए एकदम रेडी है और इसे अब हम 10 मिनट के लिए स्टीमर में कुक होने के लिए रख देंगे और 10 मिनट बाद हम इसको बाहर निकाल लेंगे। 10 मिनट के बाद जब हम इसे बाहर निकालेंगे तो आप इसको चाकू डाल करके चेक कर सकते हैं। अगर आपका नाइफ़ एकदम क्लीन बाहर आ जाता है तो इसका मतलब ये पक चुका है। अब मैं इसको इस प्लेट से पूरी तरह बाहर निकाल लेती हूँ और इसके छोटे-छोटे से पीसेस कर लूँगी। नॉर्मली ढोकला के अंदर थोड़े से बड़े पीसेस किए जाते हैं, पर मैं इन्हें बाइट साइज़ का रखना चाहती हूँ तो मैं इनको थोड़ा छोटे साइज़ में कट कर रही हूँ। तो ये हमारा रवा ढोकला बन करके रेडी हो गया है। ये देखिए, आप देख सकते हैं इस टाइम कि इसमें कितना अच्छा स्पॉन्ज आ गया है और ये बहुत ही सॉफ्ट बना हुआ है। और अब हम इसी बैटर से हम सैंडविच ढोकले को बनाएंगे। ये जो हमने बैटर बनाया था वन इस टू वन के रेशियो में, वो हमारा बन करके रेडी है। और अब इसमें लास्ट में मैं इनो डाल दूंगी। इनो के ऊपर वही थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको स्टीमर की प्लेट में रख देंगे। अब सैंडविच ढोकला बनाते टाइम हमें सिर्फ इसका हाफ बैटर जो है वो हमको स्टीमर की प्लेट में रखना है और हाफ बैटर को हम बाद में डालेंगे, तो उसको हम अलग रख देते हैं। सबसे पहले जो हमने आधा बैटर डाला है उसको मैंने 10 मिनट के लिए स्टीम कर लिया है।
दस मिनट के बाद जो ढोकला बाहर निकल के आया है, उसको हम गरम स्टेज में ही उसके ऊपर चटनी स्प्रेड कर लेंगे और जो हमने बैटर बचा करके रखा था, उसको वापस उसके ऊपर डाल देंगे। और चटनी को पूरी तरह से कवर कर देंगे और इसे वापस हम 10 मिनट के लिए स्टीम कर लेंगे। और अब ये हमारा ढोकला बन करके एकदम रेडी हो गया है, जिसे मैं एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। आप देख सकते हैं इसमें कितनी अच्छी जाली पड़ी है। यही स्पॉन्ज हमको ढोकले के लिए चाहिए होता है। इसको भी मैं थोड़े छोटे पीसेस में कट कर रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसको कम या छोटे बड़े पीस में कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं ये कितने स्पॉन्जी बन करके रेडी हुए हैं और इनके बीच में जो लेयर है चटनी की वो भी बहुत अच्छी दिख रही है। अब इन ढोकले को मैं फ्राई कर लेती हूँ। यहाँ थोड़ा सा मैंने तेल के अंदर थोड़ा सा राई डाला है, कड़ी पत्ता, हरी मिर्च डाला है और उसके साथ मैंने तिल डाल दिए हैं। यहाँ मैंने थोड़ा सा प्याज इसके अंदर डाला है, ये मेरी पर्सनल चॉइस है। वैसे ढोकले में नॉर्मली प्याज नहीं पड़ता है तो ये ऑप्शनल होता है। और अब इन ढोकले को मैं इसको अच्छी तरह से एक मिक्स दे दूँगी और दो मिनट के लिए कवर कर दूँगी। और ये हमारा गर्मा गर्म ढोकला बन कर के रेडी हो गया है, जो कि बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। और अब आप देख सकते हैं इसके अंदर जाली जो है वो कितनी परफेक्ट जाली पड़ी है। हमको इसी तरह की जाली और स्पॉन्ज हमको ढोकले में चाहिए होता है। और अब हमने जो सैंडविच ढोकला बनाया है उसको भी हम फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पर वापस मैंने तेल लिया है, उसके अंदर थोड़ा सा कड़ी पत्ता, राई और थोड़ी सी प्याज और सिसमे सीड्स। इनको डालने के बाद में हम इसमें सैंडविच ढोकले को डाल देंगे और इसे लाइट हैंडेडली मिक्स कर देंगे। और एक मिक्स देने के बाद में ये हमारा ढोकला सर्व करने के लिए एकदम रेडी हो जाएगा। यहाँ मैंने सैंडविच ढोकले के अंदर धनिया चटनी ली यूज़ में ली है। अगर आप चाहें तो आप गार्लिक चटनी यूज़ में ले सकते हैं, सॉस यूज़ में ले सकते हैं, शेजवान चटनी यूज़ में ले सकते हैं। तो इस तरह आप इसमें बहुत सारे वेरिएशन कर सकते हैं। अच्छा ढोकला बनाने के लिए बस आप ध्यान रखिएगा कि इनो डालने के तुरंत बाद आप इसे स्टीमर में रख दें और बैटर की कंसिस्टेंसी भी ठीक हो। आई होप आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी, तो please like, share and subscribe.